हम बनाने जा रहे हैं इंस्टेंट पीजा हमने एक मार्केट में मिलते हैं जो पीजा बेस वो रेडी पीजा बेस लिया है उसके बाद हम इसके लगाने जा रहे हैं यह पास्ता पीजा सॉस इसके बाद हम इस पर डालेंगे यह वेज मियोनेज यह पीजा जो है हम प्रियांक के लिए बना रहे हैं तो इसमें बहुत ही कम चीज़े डाल रहे हैं अगर आप डालना चाहें तो और भी वेजी जाल सकते हैं हम सिर्फ उसको क्यूंकि स्वीट कॉन पसंद है तो स्वीट बना रहे हैं अच्छे से पूरे में जो मियोनेज और जो पीजा सॉस है उसको फैला लेंगे अब हम इस पर स्वीट को डालेंगे हो कि एप एपिस के बारी आमुल कि यूर दा इस चीज ओ ती आम दो जरे लगे पूरा लेंगे इस पैंगे है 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 कि यह देखिए हमारा जो पीजा है वो रेडी हो चुका है अब हम इसे जा रहे हैं माइक्रोवेव में लगाने दो मिनट के लिए माइक्रोवेव में लगाएंगे और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि यह हमने माइक्रोविब में लगा दिया है और इसको दो मिनिट के लिए सैट कर देंगे यह देखिए हमारा पीजा अंदर पूरा पक चुका है आपको अगर हलकालका दिख रहा हो तो चीज हमारी पूरी मेल्ट हो चुकिए अब हम दिखाते हैं आपको कैसा बना है कि यह देखिए और नीचे भी गिर गई है चीज चलिए तो मैं अब इसको निकाल लेती हूं यह मुझे लग रहा है काफी गरम होगा अब मैं आपको प्लेटिंग के टाइम पर दिखाते हूं अब हम इसे कट कर लेते हैं हमारे पास पीजा कट्र था तो हमने पीजा कट्र से कट कर लिया है और यह देखिए प्रांक क्या खाओगे पीजा किसके लिए बनाई है और कौन खाएगा अच्छा मैं खाऊंगा या नहीं हुआ है हुआ है